हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग Jac Board Class 7 का अनऑफिशियल मॉडल क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं। विषय यानी कि सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान। देखिए, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, आपका एग्जाम जून में हो रहा है, 6 जून और 15 जून के बीच में। डेट शीट ऑलरेडी आ चुका है, मैंने अपलोड कर दिया है। देखिए, सत्र 2021-22 का है, पूर्णांक आपका 40 का है। यहाँ पर जो हम लोग क्वेश्चन देखेंगे अभी सेकेंड टर्म का है, इसलिए पूर्णांक 40 है। आपका पूरा एग्जाम 100 पूर्णांक का होने वाला है, जिसमें फर्स्ट टर्म 40 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, सेकेंड टर्म में 40 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और 20 नंबर आपको स्कूल तरफ से इंटरनली मिलेगा। तो टोटल 100 का पूर्णांक होगा। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को आपको याद करके जाना है। यहाँ जो क्वेश्चन है उसमें से कुछ क्वेश्चन आपका एग्जाम में जरूर आएगा। देखिए, इतिहास से पहला क्वेश्चन है, जब छापेखाने नहीं होते थे तब पुस्तकें कैसे तैयार होती थी? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखिएगा, जब छापेखाने नहीं होते थे तब पुस्तकें पांडुलिपियों में तैयार किया जाता था। पांडुलिपियों को अभिलेखागार या पुस्तकालय में सुरक्षित रखा जाता था। छापेखाने के अभाव में पांडुलिपियों की प्रतिकृति लिपिक या नकल नवीस हाथ से बनाते थे। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, सेकेंड नंबर। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन देखिए, सल्तनत काल में जमीन को कितने वर्गों में विभाजित किया गया था, उनके नाम लिखिए। तो इसका उत्तर देखिए, सल्तनत काल में सामान्यतः जमीन को 3 वर्गों में विभाजित किया गया था, इक्ता जमीन, खासला जमीन तथा इनाम जमीन। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा नंबर, पानीपत का प्रथम युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो इसका उत्तर देखिए, पानीपत की पहली लड़ाई 1526 ईस्वी में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुई। बाबर इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिल्ली और आगरा पर अपना कब्जा कर लिया। इसे आप नोट कर लीजिए। अब देखिए फोर नंबर, फोर नंबर का क्वेश्चन है, मध्यकाल में कृषि में किस नई तकनीक का इस्तेमाल किया जाने लगा? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखिएगा, मध्यकाल में अलग-अलग समय पर कुछ नवीन प्रौद्योगिकियों का प्रयोग आरंभ हुआ। कृषि के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव देखने को मिलता है। अब सिंचाई रहट से होने लगी, जिससे उत्पादन में वृद्धि हुई। कताई में चरखे का इस्तेमाल होने लगा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं 5 नंबर की ओर। 5 नंबर का क्वेश्चन देखिए, जादव पटिया चित्रकला क्या है? जादव पटिया चित्रकला क्या है? तो इसका उत्तर देखिए, संथाल जनजाति में चित्रांकन एक लोक कला के रूप में काफ़ी प्रसिद्ध है।
जादव पटिया शैली काफ़ी प्रचलित शैली है। संथाल समाज के मिथकों पर आधारित इस लोक कला में समाज के विभिन्न रीति रिवाजों, धार्मिक विश्वासों और नैतिक मान्यताओं की प्रस्तुति की जाती है। उन चित्रों की रचना करने वाले को संथाली भाषा में जादो कहा जाता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, क्या शाहजहां का शासनकाल मध्यकालीन भारत का स्वर्ण युग था? तो इसका उत्तर देखिए, शाहजहां के राज्यारोहण से मुगलों की दक्षिण नीति का नवीन युग आरंभ हुआ। अहमदनगर का बड़ा हिस्सा मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। बीजापुर और गोलकुंडा ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली। वास्तुकला के दृष्टिकोण से शाहजहां का शासनकाल मध्यकालीन भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहलाता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, सेवन नंबर। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, मध्यकाल में नगरों का विकास किस प्रकार हुआ? तो इसका उत्तर देखिए, मध्यकाल में विभिन्न स्थानों पर कई मंदिरें बनवाए गए थे। कालांतर में इनमें से कुछ स्थान नगरों में परिवर्तित हुए, जिन्हें मंदिर नगर कहा जाने लगा। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्वपूर्ण होते थे। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं एट नंबर की ओर। एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, बाबा गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखिएगा, बाबा गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाएं निम्न-, निम्नांकित थी। क नंबर देखिए, उन्होंने एक ईश्वर की उपासना का महत्व दिया। फिर ख नंबर देखिए, उन्होंने आग्रह किया कि जाति, धर्म अथवा लिंग भेद मुक्ति प्राप्ति के लिए कोई मायने नहीं रखते।
अब देखिए ग नंबर, उनके लिए मुक्ति किसी निष्क्रिय आनंद की स्थिति नहीं थी, बल्कि सक्रिय जीवन व्यतीत करने के साथ साथ सामाजिक प्रतिबद्धता की निरंतर कोशिशों में ही निहित थी। इसे आप नोट कर लीजिए। यह हमारा प्रमुख शिक्षाएं हैं जो कि बाबा गुरु नानक ने हमें दी है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए भूगोल से। अगला क्वेश्चन भूगोल से है नौ नंबर, जैवमंडल क्या है? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखिएगा, जैवमंडल पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है जहां स्थल, जल एवं वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग दस नंबर की ओर।
अब देखिए दस नंबर, दस नंबर का क्वेश्चन है, बहिर्भेदी एवं अंतर्भेदी शैलों का निर्माण किस प्रकार होता है? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखिएगा, बहिर्भेदी शैल का निर्माण द्रवित लावा के पृथ्वी की सतह पर आने तथा तेजी से ठंडी होकर ठोस होने पर होता है। वहीं पर देखिए अंतर्भेदी शैल का निर्माण द्रवित मैग्मा के भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाने के कारण होता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग ग्यारह नंबर की ओर।
ग्यारह नंबर का क्वेश्चन देखिए, भूमंडलीय तापन यानी कि ग्लोबल वार्मिंग किसे कहते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर देखिए, जब गर्मी के अभाव में धरती इतनी ठंडी हो जाती है कि इस पर रहना असंभव हो जाता है, किंतु कार के धुएं और कारखानों के धुएं से इसका स्तर बढ़ता है, तब उष्मा के द्वारा पृथ्वी का। बारह नंबर का क्वेश्चन देखिए, जलप्रपात का निर्माण किस प्रकार होता है? तो इसका उत्तर देखिए, नदी का पानी जब ऊंचाई से दूसरी तरफ गहरी घाटी में गिरता है तो जलप्रपात का निर्माण होता है। कर्नाटक का जोगा, झारखंड का हुंडरू कुछ प्रसिद्ध जलप्रपात हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं तेरह नंबर की ओर। तेरह नंबर का क्वेश्चन देखिए, जल चक्र क्या है? तो इसका उत्तर, जिस प्रक्रम में जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच चक्कर लगाता है, उसको जल चक्र कहते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग चौदह नंबर की ओर। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में धान की खेती होती है क्यों? तो इसका उत्तर इस प्रकार लिखिएगा, धान की कृषि के लिए पर्याप्त जल की आवश्यकता होती है। इस क्षेत्र में पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है तथा यहाँ पर नदियों का घना जाल है, जहाँ से धान के लिए सिंचाई हेतु पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध हो जाता है। इसी कारण से गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में धान की खेती होती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग फिफ्टीन नंबर की ओर। फिफ्टीन नंबर देखिए, नागरिक से स्टार्ट होता है। फिफ्टीन नंबर, लोकतंत्र का क्या अर्थ है स्पष्ट करें। तो इसका उत्तर देखिए, लोकतंत्र का अर्थ है जनता का शासन। यह शासन की एक व्यवस्था है जिसमें आम लोगों की सहमति की आवश्यकता होती है। यहाँ निर्णय जनता की सहमति से उनके हित में लिए जाते हैं। इस व्यवस्था में जनता की भागीदारी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष होती है। इसे आप नोट कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर की ओर। सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल होने के लिए आवश्यक किन्हीं दो शर्तों को लिखिए। तो यहाँ पर हम लोगों को कोई भी दो शर्त लिखना है जिससे कोई भी राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल बन जाए। तो चलिए हम लोग इसका आंसर लिखते हैं। राष्ट्रीय दल होने के लिए निम्नांकित शर्तों में से किसी एक को पूरा करना जरूरी है। देखिए यहाँ पर उसके द्वारा लोकसभा के कुल सीटों की दो प्रतिशत सीट कम से कम तीन विभिन्न राज्यों से हासिल की गई हो। फिर देखिए दूसरा शर्त, यदि कोई पार्टी कम से कम चार राज्यों में राज्यस्तरीय पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त कर ले। ये दो शर्त है जिसके थ्रू कोई भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल का दर्जा मिल सकता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सत्रह नंबर की ओर। सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखिए, उच्च न्यायालय के कार्यों की व्याख्या करें। तो इसका उत्तर देखिए, राज्य सरकार के गलत नीतियों व कार्यों पर उच्च न्यायालय न्यायिक प्रक्रिया अपनाते हुए उस पर अंकुश लगाता है। राज्य सरकार को समय समय पर सचेत करते हुए संवेदनशील मुद्दों पर वह स्वतः संज्ञान भी लेता है। एक तरह से उच्च न्यायालय राज्य सरकार के मार्गदर्शक के रूप में भी अपनी भूमिका निभाता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग अठारह नंबर की ओर। अठारह नंबर का क्वेश्चन देखिए, शॉपिंग या ऑनलाइन शॉपिंग से आप क्या समझते हैं? ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग से आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, ऑनलाइन शॉपिंग आधुनिक समय का उभरता बाजार है। लोग इलेक्ट्रॉनिक साधनों तथा इंटरनेट के जरिए तरह तरह के सामान के लिए ऑर्डर देते हैं और कुछ दिनों में सामान उनके पते या, या घर तक पहुंचा दिया जाता है। इसमें वस्तुओं की कीमतों का भुगतान के समय डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के द्वारा किया जा सकता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, छेड़खानी से बचने के तीन तरीकों को लिखें। किस तरीके से आप छेड़खानी से बच सकते हैं? इसका उत्तर देखिए, छेड़खानी से बचने के तरीके। पहला, किसी प्रकार की घटनाओं को छुपाएं नहीं, बिना अपराध बोध के माता पिता या विश्वसनीय व्यक्ति को अवश्य बताएं। फिर देखिए दूसरा, गलत व्यवहार का ऊंची आवाज़ व प्रभावशाली तरीके से विरोध करें। फिर तीसरा देखिए, किसी व्यक्ति द्वारा धोखे से ली गई तस्वीर का गलत इस्तेमाल करने की धमकी दी जाती है तो अपने माता पिता या विश्वसनीय व्यक्ति को बताएं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग ट्वेंटी नंबर की ओर। यह हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने के क्रम में किन किन बातों पर ध्यान देना चाहिए और क्यों? तो इसका उत्तर देखिए, घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने के क्रम में निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए। पहला, घायल व्यक्ति को तख्त या स्ट्रेचर पर एम्बुलेंस अथवा अन्य वाहन से तत्काल अस्पताल पहुंचाना चाहिए। दूसरा देखिए, अगर वह अचेत अवस्था यानी कि बेहोश हो गया है तो ठीक है, यदि वह अचेत अवस्था में हो तो गर्दन के नीचे मोटा कपड़ा या तौलिया को मोड़कर रखना चाहिए ताकि गर्दन ना लटके। फिर देखिए ग नंबर, अस्पताल ले जाने के क्रम में ध्यान रखना चाहिए कि पीड़ित व्यक्ति की सांस एवं नाड़ी चल रही हो, आवश्यकता पड़ने पर उसे कृत्रिम सांस देनी चाहिए। तो इस तरीके से आज हम लोग जैक बोर्ड क्लास सेवन का एसएसटी का मॉडल क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व किए हैं। अनऑफिशियल मॉडल क्वेश्चन है सेकेंड टर्म का, ठीक है। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी को आपको याद कर लेना है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching my video, have a good day.